सुप्रभात प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा चार, हिंदी विषय में आप सभी का स्वागत है। बेटा, आज हम हमारी मेधा जो है पाठ्य पुस्तक उसका पेज नंबर पैंतीस पढ़ेंगे। ये एक कहानी है, केवल रीडिंग के लिए है और समझने के लिए। बहुत ध्यान से सुनना बेटा, बहुत अच्छी कहानी है और कहानी का शीर्षक है एकता में बल। ये जो अपन पिक्चर देख रहे हैं ना, एक किसान की के चार बेटे होते हैं, उसके बारे में कहानी है और वो उनको कैसे समझाता है, वो चीज हमको इसमें समझ में आएगी। एक किसान के चार बेटे थे। वे हमेशा आपस में लड़ाई झगड़ा करते थे। पिता ने उन्हें कई बार समझाया, लेकिन उन पर कोई असर नहीं हुआ। अचानक किसान बहुत बीमार हो गया। किसान को लगा कि अब उसका अंतिम समय निकट आ गया है। उसने चारों बेटों को अपने पास बुलाया और कहा, बेटा, मेरी तबीयत बहुत खराब रहती है, अब तुम लोग कुछ काम करना शुरू करो। देखिए, वो जो किसान होता है उसके चार बेटे होते हैं और चारों बेटे आपस में काफी लड़ाई झगड़ा करते हैं। तो वो अपने बेटों को समझाता भी था, लेकिन उसका उनके ऊपर कोई असर नहीं होता था। एक दिन अचानक क्या होता है, किसान बहुत बीमार हो जाता है। उसको लगा मेरा अंतिम समय आ गया है, अब मैं जाने वाला हूँ। तो अपने चारों बेटों को बुला लेता है और उनसे बात करता है कि बेटा देखो, मेरी तबीयत बहुत खराब रहती है और अब तुम लोग कुछ काम करना शुरू कर दो। बेटों को समझाने के लिए किसान ने एक उपाय सोचा, उसको एक ट्रिक सूझी। उसने बेटों से कहा, जाओ तुम चारों लकड़ियों का एक गट्ठर लेकर आओ। उसने चारों बेटों को भेज दिया लकड़ी का गट्ठर लाने के लिए। अब क्या होता है साहब, चारों बेटे जब लकड़ियों का गट्ठर लेकर आ गए तो उसने बेटों से कहा, क्या कहा उसने बेटों से, अब तुम लोग बारी बारी से लकड़ियों का गट्ठर तोड़ो। उसने बेटों को ऑर्डर दिया कि तुम लोग इस गट्ठर को तोड़ दो, कौन तोड़ता है देखता हूं मैं भी। किसान का कोई भी बेटा गट्ठर को तोड़ नहीं सका। फिर किसान ने गट्ठर खोल देने को कहा और उन्हें एक एक लकड़ी देकर उसे तोड़ने के लिए कहा। सभी ने बहुत आसानी से लकड़ियां तोड़ दी। अब किसान ने उनको समझाया। देखिए, जब वो गट्ठर इकट्ठा था तब तो वो किसी से भी नहीं टूटा, लेकिन जब वो गट्ठर से अलग अलग लकड़ियां हो गई ना, तो वो टूट गई। तो अब वो किसान अपने बेटों को समझा रहा है, यदि तुम लोग मिलजुल कर रहोगे तो तुम्हें कोई भी हानि नहीं पहुंचा सकता, कोई तुम्हारा नुकसान नहीं कर सकता, कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अलग अलग रहोगे तो इन लकड़ियों की तरह टूट जाओगे। उसने अपने बेटों को समझाया।
बेटों की समझ में सारी बात आ गई और वे आपस में मिलजुल कर रहने लगे। वे समझ गए कि एकता में ही बल है। देखिए, छोटी सी कहानी है, लेकिन बहुत ज्ञान वाली कहानी है, ज्ञानप्रद कहानी है और बड़ा आपको अच्छा भी लगा होगा, है ना? किसान के कितने बेटे थे बेटा? चार। आपस में वो क्या करते थे? लड़ाई झगड़ा करते थे। और फिर अचानक किसान बीमार हुआ तो उसने क्या किया? अपने चारों बेटों को बुलाया और समझाया। उनसे कहा, एक लकड़ी का गट्ठर लेकर आओ। लेकर आए वो। तब उसने उन लड़कों को, बेटों को गट्ठर तोड़ने को कहा तो क्या गट्ठर टूट गया? नहीं। और जब वे अलग अलग लकड़ियाँ तोड़ना शुरू की उन्होंने तो क्या लकड़ियाँ टूटी? हाँ। क्यों? क्योंकि वो अकेली पड़ गई थी। तो हम लोग जब साथ में रहते हैं, यूनिटी के साथ रहते हैं, एकता के साथ रहते हैं तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए हमें एकता के साथ रहना चाहिए। और आज की कक्षा बेटा हमारी यहीं समाप्त होती है। इस कहानी को आप पढ़ें, समझें और इसकी शिक्षा लें। ठीक है, धन्यवाद।